दोस्तों, क्या आपने नोटिस किया है कि लोग अपने मन की बात नोटों पर क्यों लिखते हैं? और दोस्तों, जब हम कार को हाईवे पर लेकर जाते हैं तो कार के शीशे क्यों बंद कर लेते हैं? और दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि ट्रेन की पटरी पर पत्थर क्यों डाले जाता है? और दोस्तों, क्या आपने कभी सुना है कि कोई किसान किसी तहसीलदार के कार में भैंस बांध दिया हो? जी हां, जानेंगे ये सभी amazing fact, तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। Fact नंबर वन, दोस्तों आपने कई बार सुना होगा कि हाईवे पर गाड़ी चलाते समय कार के शीशे बंद रखे। दरअसल इसके पीछे का कारण यह है कि जब आप हाईवे पर होते हैं तो आमतौर पर आप तेज रफ्तार से गाड़ी चलाते हैं और ऐसे में अगर आपकी कार की खिड़कियां खुली रहेगी तो कार के अंदर हवा प्रवेश करेगी, जिससे कार को गति बनाए रखने के लिए अधिक बल लगाना पड़ेगा। Fact नंबर टू, दोस्तों आपने नोटिस किया होगा प्रत्येक मनुष्य अपने मन की बात अन्य सभी मनुष्यों को बताना चाहता है, पर सबको आकाशवाणी पर मन की बात हर रविवार को कहना संभव नहीं है। सोशल मीडिया आने के पहले अपनी बात को ज्यादा लोगों तक पहुंचाना बहुत मुश्किल था। प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बहुत सीमित और महंगे थे, इसलिए लोग अपने मन की बात सबसे सुलभ माध्यम सरकारी नोट मतलब रुपए पर लिख देते थे और फिर उस नोट का नाव बनाकर नदी में डाल देते थे और वह कागज की नाव जहां जहां पहुंचती थी वहां तक संदेश पहुंच जाता था। लेखक को भी सुकून मिल जाता था कि उसका संदेश दूर दूर तक अनेक लोगों तक पहुंच गया है बिना किसी रुकावट और खर्चे के। Fact नंबर थ्री, दोस्तों आपने बहुत बार सुना होगा कि बांस की लकड़ी को जलाया नहीं जाता है, लेकिन क्या आपने सोचा है ऐसा क्यों किया जाता है? दोस्तों, बांस को ना जलाने के पीछे जो वैज्ञानिक कारण है वो ये है कि इसमें लेड पाया जाता है। लेड के साथ साथ और भी कई तरह की धातुएं इसमें पाई जाती हैं जो इंसानी शरीर के लिए ठीक नहीं है। यही वजह है कि विज्ञान के जानकार भी इस लकड़ी को जलाने से मना करते हैं। Fact नंबर फोर, दोस्तों क्या आपने कभी सुना है किसी किसान ने किसी तहसीलदार के कार में भैंस बांध दिया हो? जी हां, ये घटना विदिशा जिला मध्य प्रदेश की है, जहां नायब तहसीलदार ने एक किसान से पच्चीस हजार रुपए की रिश्वत मांगी तो उस किसान ने तहसीलदार के कार में अपनी भैंस बांध दी। Fact नंबर फाइव, दोस्तों आपने ट्रेन में तो बहुत सफर किया होगा, लेकिन क्या आपने नोटिस किया है कि आखिरकार ट्रेन के पटरी पर पत्थर क्यों डाले गए होते हैं? दरअसल दोस्तों, लोहे से बनी एक ट्रेन का वजन लगभग दस लाख किलो तक होता है, जिसे सिर्फ पटरी नहीं संभाल सकती है। इतनी भारी भरकम ट्रेन के वजन को संभालने में लोहे के बने ट्रैक, कंक्रीट के बने स्लीपर और पत्थर तीनों का योगदान होता है। वैसे देखा जाए तो सबसे ज्यादा लोड इन पत्थरों पर ही होता है, क्योंकि पत्थरों की वजह से ही कंक्रीट के बने स्लीपर अपनी जगह से नहीं हिलते हैं। और दोस्तों, अगर ट्रैक पर पत्थर नहीं बिछाया जाएगा तो ट्रैक घास और पेड़ पौधों से भर जाएगी। अगर ट्रेन के ट्रैक में पेड़ पौधे उग गए तो ट्रेन को ट्रैक पर दौड़ने पर कई दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा।
इस वजह से भी पटरी पर पत्थर डाला जाता है दोस्तों। यह fact आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।